नमस्कार। जैसा कि मैंने कल आपको बताया था कि एसपी सिटी मेरठ के पद पर रहते हुए मेरी प्रतिनियुक्ति संयुक्त राष्ट्र संघ की जो शांति शांति मिशन है, पीस मिशन है, उसमें कोसोवो जो पूर्व में युगोस्लाविया का पार्ट रहा है, उसमें मेरी नियुक्ति सरकार द्वारा की गई थी। दरअसल इसकी प्रोसेस तो शुरू हो गई थी जुलाई 2007 में, जून जुलाई 2007 में। भारत सरकार की तरफ से एक सर्कुलेशन जाता है कि जो पुलिस का कंपोनेंट संयुक्त राष्ट्र संघ के अलग-अलग देशों में, जहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ के अलग-अलग रेजोल्यूशन, अलग-अलग प्रस्तावों से जो जहाँ डिस्टर्ब एरिया हैं, जहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन संयुक्त राष्ट्र संघ या जहाँ की सुरक्षा संयुक्त राष्ट्र संघ देखता है, वहाँ तैनात किए जाने के लिए बहुत जो जो सदस्य देश हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के, उनके पुलिस ऑफिसर्स और सैन्य टुकड़ियों को वहाँ तैनात किया जाता है। जून जुलाई में कोसोवो का मिशन ये दो हज़ार के आसपास शुरू हुआ था, जिसमें भारतीय कंटिंजेंट काफ़ी बड़ा जाता था, जिसमें सिविल पुलिस का हिस्सा था और कुछ पैरामिलिट्री फोर्सेस का भी हिस्सा रहा करता था। इसकी टेस्ट की प्रक्रिया होती है, पहले आप राज्य सरकार आपको नामांकित करती है कि हमारे यहाँ से ये ये अधिकारी नामांकित किए जा रहे हैं। वहाँ पर जब आप यूनाइटेड नेशंस में जाएंगे तो वहाँ सब बराबर हैं। वहाँ सिपाही भी अगर क्वालिफाई करके वहाँ पहुँचेगा तो उसकी भी वही रैंक है, और अगर कोई आईपीएस अफसर पहुँचेगा तो उसकी भी वही रैंक है। वहाँ कोई रैंक का विभेद नहीं है, कोई जूनियर सीनियर का विभेद नहीं है। अलग-अलग देशों के पुलिस अधिकारी वहाँ पर अपने अपने यहाँ से नामांकित होते हैं। लेकिन वो जाएंगे वहाँ पर तो जाएंगे वो संयुक्त राष्ट्र संघ की एक टेस्ट की टीम होती है जो निश्चित समय पर उस देश में जाती है। वहाँ वो अपने हिसाब से जो उनके यहाँ प्रतिनियुक्त पर जाने वाले अधिकारी हैं उनकी परि, उनका परीक्षण करती है, और फिर उसके बाद वो जब उनके परीक्षण में क्वालिफाई हो जाते हैं तब उन्हें हरी झंडी दी जाती है, तब उन्हें नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दिया जाता है कि ये संयुक्त राष्ट्र संघ में सर्व करने के लिए उपयुक्त पाए गए हैं। तो नोडल एजेंसी जो भारत में है, जो देश की है, वो ITBP थी। और नॉमिनेशन की प्रक्रिया बड़ी लंबी होती है, सभी स्टेट से नॉमिनेशन मांगे जाते हैं, फिर वो गृह मंत्रालय भारत सरकार के पास जाते हैं। गृह मंत्रालय उसमें संख्या के आधार पर प्रदेशों को सूचित करती है कि आपने जो नामांकन सौ लोगों का भेजा है, उनमें से ये शुरू के पचास लोग या साठ लोग ये इन पर सहमति व्यक्त की है गृह मंत्रालय भारत सरकार ने। और ये सूचना के अनुसार अपना टेस्ट देने के लिए दिल्ली में ITBP के सेंटर पे उपस्थित हों। पहले नॉमिनेशन हुआ नॉमिनेशन में आ, हम लोग गए उत्तर प्रदेश पुलिस से। एक इंस्पेक्टर जो सीएम सिक्योरिटी में बहुत दिन तक तैनात रहे अब डिप्टी एसपी होकर रिटायर हो गए हैं चमोली। श्री के पी सिंह जो इस समय आईजी रेंज हैं इलाहाबाद में। और और थोड़े से कुछ इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर्स ज़्यादातर इंटेलिजेंस के कर्मचारी अधिकारी इसमें शामिल थे। बहुत ज़्यादा बड़ी संख्या नहीं थी, लेकिन ये नॉमिनेट हुई कि आप लोग टेस्ट के लिए जाएंगे। जुलाई और अगस्त के बीच में हम लोग उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से केंद्र सरकार को हम लोगों का नाम भेजा गया। फिर ITBP के हेडक्वार्टर से एक सूचना आई कि आप अक्टूबर में किसी दिनांक में कि आप लोग <clears throat> यहाँ पर उपस्थित हों, जहाँ यूनाइटेड नेशंस की टीम आ रही है और वो टीम आप लोगों को अपने पैरामीटर्स पर चेक करेगी। पैरामीटर्स उनके हैं, एक तो इंग्लिश स्पीकिंग, इंग्लिश अंडरस्टैंडिंग, जो पैराग्राफ कुछ वो बोलते हैं उसको लिखने के लिए कहा जाता है और कुछ उसका रिटन टेस्ट होता है दो शिफ्टों में। उसके बाद दूसरा जो सबसे बड़ा टेस्ट उनके यहाँ है वो है ड्राइविंग का, ड्राइविंग स्किल्स का। और उसमें आ, उसको पार करना, बैक करना, पर्टिकुलर स्पेस से उसको पास करना और फिर जो ड्राइवर्स की सेफ्टी के जो नियम हैं कि आपने सीट बेल्ट लगाई कि नहीं लगाई, आपने हैंड ब्रेक लगाया कि नहीं लगाया और आपने इंडिकेटर दिए कि नहीं दिए। हमारे यहाँ जो आदत है कि अगर बैक करते समय हम शीशे में से सिर निकाल कर पीछे देखकर और तब गाड़ियों को बैक करते हैं, ये एक सामान्य आदत है सभी हमारे कम से कम उत्तर भारतीयों को जिनको मैं जानता हूँ। वहाँ पर शीशे से सिर निकाल कर बैक गाड़ी बैक करने, इसमें आपके नंबर काटे जाते हैं। आपको बैक मिरर से ही बैक करना है। पीछे बैक करने के लिए दो ट्रैफिक के कोन रखे जाते हैं। आप मिरर से ही उनको उन दोनों कोन्स को बिना टच किए हुए उस पार ले जाना और फिर उस पार से लाकर बैक करके इस पार ले आना, ये टेस्टिंग का सबसे अहम हिस्सा होता है। अगला हिस्सा उनका होता है वो फायरिंग का होता है। ITBP की एक अंडरग्राउंड फायरिंग रेंज है, उसमें 10-10 कारतूस 9 एम एम के आपको दिए जाते हैं और इंस्ट्रक्टर्स जो होते हैं वो ITBP के होते हैं और ITBP वाले अपने ही सुपरविज़न में आपकी फायरिंग का टेस्ट लेते हैं। वो वो भी काफ़ी अहम हिस्सा है। तो तीन चीज़ें, एक तो ये कि आपकी इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग, क्योंकि वहाँ जो भाषा है संयुक्त राष्ट्र संघ की कम्युनिकेशन की, वो अंग्रेज़ी है। दूसरा इसलिए ज़रूरी है कि वहाँ सभी देशों के अमेरिकन्स और अपने <clears throat> एशिया महाद्वीप में भारतीय, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी, नेपाली, ये यहाँ की के पुलिस अफसर भी वहाँ होते हैं। इसी के साथ साथ अफ्रीकन देशों के पुलिस ऑर्गेनाइजेशंस के लोग होते हैं। तो पूरे देश, पूरे विश्व भर के ऐसे लीडिंग जो पुलिस ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके सदस्य होते हैं, तो उनके बीच में कम्युनिकेशन का माध्यम सिर्फ इंग्लिश ही हो सकता है। तो ये टेस्ट, और ये टेस्ट बहुत कड़ा होता है, खासकर जो हमारे उत्तर भारतीय हैं, ये ड्राइविंग के इस टेस्ट उनके लिए बड़ा कठिन टेस्ट माना जाता है। मैं भी इतनी लंबी सर्विस के बाद भी ड्राइविंग खुद ज़रूर करता था, लेकिन ड्राइविंग जो हमारे यहाँ पुलिस में होती है वो बस कि जल्दी पहुँचना है, सही जगह पे पहुँचना है, जहाँ भी पहुँचे गाड़ी जहाँ मर्ज़ी हो खड़ी कर दिया, उसके बाद अपने काम के लिए निकल गए। तो ये सब वो बहुत ही बारीकी से, जैसे आप सड़क पे पार्क नहीं कर सकते हैं, अगर आपको सड़क पे पार्क करना होगा तो बाईं तरफ की दोनों दोनों पहिए पटरी पर जो उसका फुटपाथ होता है उस पर हों और बाकी के दो पहिए सड़क पे हों, तब वो पार्किंग इलीगल नहीं मानी जाएगी। पार्किंग स्लॉट के भीतर ही पार्क करना है, वन गो में पार्क करना है, और कहाँ आप ब्रेक लेंगे, ब्रेक लेते समय आपकी कितनी स्पीड है, बहुत ढेर सारे पैरामीटर्स हैं जो टेस्टिंग के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के जो अधिकारी आते हैं वो उसको बहुत ही बारीकी से टेस्ट करते हैं। हमने भी इसकी काफ़ी लखनऊ में ट्रेनिंग की थी पहले, फिर उसके बाद मेरठ में जब हमें जाना पड़ा उसके लिए, तो उसके लिए भी मैं सबसे अधिक मेहनत मुझे ड्राइविंग के टेस्ट को क्वालिफाई करने के लिए करनी पड़ी। बहरहाल वहाँ सारे लोग इकट्ठा हुए, तीन चार दिन का स्टे था दिल्ली में। वहाँ जब नंबर आया पाँच पाँच के ग्रुप में, वो, वो जो उसका टेस्ट था, रिटन टेस्ट या जो इंग्लिश का टेस्ट था, इंग्लिश फ्लुएंसी का, इंग्लिश कंपोजिशन का, ये टेस्ट तो सबको एक साथ बिठा के इन्होंने लिया हॉल में। उसके बाद फिर फायरिंग और ड्राइविंग के टेस्ट अलग-अलग समय पर ग्रुप बनाकर लिए गए। चार पाँच दिन के बाद वो टेस्ट देखकर हम वापस आ गए और फिर ऐसा बताया गया कि आपको पंद्रह दिन या बीस दिन बाद ये कम्युनिकेट होगा कि आपने ये क्वालिफाई किया कि नहीं किया। हालांकि मौके पर ये पता लग जाता है, आधे से अधिक लोग जो देश के अलग अलग राज्यों की पुलिस से आए थे, बेचारे वो ड्राइविंग टेस्ट में ही क्वालिफाई नहीं कर पाए। हिंदी भाषी राज्यों में जो जैसे इधर पूर्वोत्तर के राज्य हैं, उत्तर प्रदेश के आसपास के राज्य हैं, ये इंग्लिश में नहीं क्वालिफाई कर पाए। तो इस तरह से कुल कंपोजिशन ये कि काफ़ी कम संख्या में लोग अपने प्रदेश से क्वालिफाई किए और लेकिन फिर भी भारत का कंटिंजेंट काफ़ी बड़ा हो गया। पंद्रह बीस दिन, पच्चीस दिन में ये कम्युनिकेट कर दिया गया कि ये आप लोग क्वालिफाई कर गए हैं, आप नोटिस का इंतज़ार करिए, आपको सरकार से सूचित किया जाएगा कि कब आपको पहुंचना है, क्योंकि उसमें आपका ऑफिशियल पासपोर्ट, यूएन का जो पासपोर्ट होता है, वाइट पासपोर्ट, वो पासपोर्ट बनना है, वीज़ा लगना है वहाँ का, शेंजन वीज़ा बाकी जगह का है। कोसोवो का वीज़ा थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि उस समय कोसोवो न तो आज़ाद देश हुआ था और न ही उसको मान्यता मिली थी भारत सरकार से, तो इसलिए वो शेंजन वीज़ा ही उसका वो बनाते थे जो प्रिस्टिना के, यानी जो कैपिटल है कोसोवो का, उसके एयरपोर्ट पर उतरने के लिए और वहाँ से बाहर जाने के लिए पर्याप्त होता था। इस सारी प्रोसेस में भी काफ़ी समय लगता था। मैं एसपी सिटी गाज़ियाबाद के दायित्वों का निर्वहन करते हुए इन सब के बराबर टच में था कि अब जब भी बुलाया जाएगा हम यहाँ से जाएंगे। दो तीन चीज़ें और इसमें आपकी समझने के लिए हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ में डिपुटेशन पर जाने के लिए एक तो जो देश की सरकारों का अनुबंध होता है यूनाइटेड नेशंस में कि हम जब वहाँ जाएंगे तो हमारी जितनी भी जो हमें सहूलियत, जो हमें सुविधाएं यहाँ एज ए पुलिस ऑफिसर हम जिस भी पद में हैं मिलती हैं, जैसे मेरा आवास वो खाली नहीं कराया जाएगा, सरकारी आवास है तो मेरी तनख्वाह मुझे जितनी मिलती थी मेरे कुलीग्स या मेरे साथ के लोग जो यहाँ पोस्टेड हैं, उस तनख्वाह में और उसके किसी भी भत्ते में कोई कटौती नहीं की जाएगी। तीसरा ये है कि आपको अगर सुरक्षा कोई यहाँ पर मिली हुई है तो उस सुरक्षा में भी कोई कटौती नहीं की जाएगी। तो आप एज ए पुलिस ऑफिसर अपने देश में जो भी सुविधाएं आपको अनुमन्य थी वो अनुमान उसमें से कोई कटौती नहीं की जाएगी। ये कह के नहीं कि साहब आप हमारे यहाँ इस समय काम नहीं कर रहे हैं या आप इस समय उत्तर प्रदेश पुलिस में नौकरी नहीं कर रहे हैं, कहीं और कर रहे हैं, इसलिए आपको ये ये सुविधाएं नहीं मिलेंगी। ये जो अनुबंध है संयुक्त राष्ट्र संघ का अपने कंस्टिट्यूएंट देशों के साथ, उसके हिसाब से ऐसा किया जाता है। इसके अलावा जब आप वहाँ पहुँच जाएंगे तो वहाँ आप जितने लोग भी वहाँ जाएंगे वो सब डेली वेजर्स हैं, वो दिहाड़ी हैं वहाँ पर। संयुक्त राष्ट्र संघ उनको डेली वेजेस पे रखता है कि आपने एक दिन काम किया है तो उस समय जो आपका एमएसए है, जो आपका मेंटेनेंस अलाउंस है उस दिन का, वो एक दिन का दिया जाएगा। वो भी काफ़ी था उस समय। उस समय पैंतीस चालीस रुपये या चालीस यूरो या पचास यूरो पर डे था। और उसको रुपये में आप तब्दील कर लीजिए तो आप समझ सकते हैं कि एक दिन का वहाँ अलाउंस कितना रहा होगा। पहले जब हम लोग ITBP में, फिर उसके बाद दिसंबर में 12 या 11 दिसंबर को ही ये सूचना आ गई कि आपको 15 दिन पूरी प्रिपरेशन के लिए यहाँ दिल्ली में रहना होगा और आप सभी लोग अपनी अपनी जगह से कार्यमुक्त होकर और दिल्ली पहुँचे हैं। तो 11 तारीख को मैं भी एसपी सिटी मेरठ के पद से कार्यमुक्त हुआ। उत्तर प्रदेश पुलिस से भी, हेडक्वार्टर से भी, वहाँ से भी संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए कार्यमुक्त हुआ और हम लोगों ने अपनी आमद दर्ज कराई ITBP हेडक्वार्टर दिल्ली में। फिर वहाँ एक लंबा सिलसिला था पासपोर्ट बनने का, जो अलग अलग प्रदेशों के जो पुलिस अधिकारी आए थे, काफ़ी लंबा उस समय नब्बे के आसपास हम लोगों का कंटिजेंट हो गया था भारत देश का उस समय के उस ट्रिप का। तो उनका सबका पासपोर्ट बनना, उनका सबका वीज़ा लगना, सबकी फ़ोटोग्राफ बनने, बाकी जो यूनाइटेड नेशंस के और तमाम प्रपत्र होते हैं उनको बनना, जो प्रतिदिन आपको एमएसए मिलना है उसका उसका प्रपत्र बनना, और वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होना है तो उसके लिए इंटरनेशनल अकाउंट का खुलवाया जाना, वो वहीं स्थानीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की एक स्थानीय ब्रांच थी, उस ब्रांच में हम लोगों का सबका अकाउंट खोला गया। उसके अलावा वहाँ जो भारत का प्रतिनिधित्व करते समय सबकी एक ड्रेस होगी, क्योंकि आपने देखा होगा कि पुलिस में भी अलग अलग राज्यों की अपनी अलग अलग ड्रेस है, लेकिन ये अधिकार दिया गया है, जैसे हमारा उत्तर प्रदेश पुलिस का लोगो है तो हम उसे वहाँ इस्तेमाल करेंगे, लेकिन जो वर्दी होगी सब लाइट ब्लू कलर की होगी, यानी शर्ट लाइट ब्लू कलर की और पैंट डार्क ब्लू कलर का, ब्लैक कलर का जूता और ब्लू कलर की यूएन की बेरे कैप। आपने यूएन के जहाँ जहाँ संयुक्त राष्ट्र संघ के जहाँ जहाँ कंटिजेंट देखे होंगे शांति मेंटेन करने के लिए जिन जिन देशों में रखे गए हैं, उसकी जो फुटेज आती है टीवी में अलग अलग समय पर किसी समाचार के परिप्रेक्ष्य में, तो आप उसे देखेंगे तो उसमें बहुत ही लाइट नीले कलर की एक कैप होती है जिसमें यूएन का एक एम्बलेम, उसका एक लोगो लगा हुआ होता है। हम अपना नाम एक तरफ लिखते हैं, जो सामान्य निर्धारित नाम है और दूसरी तरफ़ देश का नाम लिखा होता है। यानी सीने पर एक तरफ़ हमारी नेम प्लेट और दूसरी तरफ़ भारत, इंडिया। और जो हमारा लोगो होगा वो भारत का लोगो होगा, वो भारत सरकार द्वारा प्रिस्क्राइब्ड है, जिसमें एक तिरंगा बना होता है। तो ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों से तैयार किया गया। फिर हम लोगों को वहाँ पे कंडीश कंडीशनिंग के लिए एक तीन दिन का, चार दिन का और कोर्स कराया गया कि वहाँ पर टेम्परेचर कभी-कभी माइनस सत्रह, माइनस बीस तक पहुँच जाता है, तो अपने आप को उसके लिए कैसे तैयार रखें। सामान्य टेम्परेचर भी वहाँ पर वो ज़ीरो या ज़ीरो से थोड़ा बहुत आगे पीछे ही रहता है। कोई कभी भी टेम्परेचर वहाँ दस डिग्री से, गर्मियों में भी दस डिग्री से ऊपर नहीं गया। मैक्सिमम गया बारह डिग्री, और जब बारह डिग्री गया तो वहाँ लोकल अखबारों में और तमाम जो वहाँ के चैनल्स हैं उसमें ये कहा जाने लगा कि इस साल गर्मी बहुत पड़ी है। फिर ये सब सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के बाद उनतीस तारीख को हम लोगों को इंडियन एयरलाइंस के में इंडियन एयरलाइंस की फ़्लाइट से कोसोवो जाने के लिए उसके टिकट भी दिए गए। सब टिकट हम लोगों ने वीज़ा, पासपोर्ट, अच्छा पासपोर्ट का कैसे इस्तेमाल करना है, मैं तो खुद पहले कभी भी देश के बाहर नहीं गया था नेपाल को छोड़ के, तो इसलिए मेरे लिए सब कुछ नया नया था कि साहब पासपोर्ट जो है वो आपके पर्स से ज़्यादा कीमती है। दूसरा, पासपोर्ट आप हमेशा अपने गर्दन में एक वो धागे में, मोटे धागे में एक पाउच होता है, पासपोर्ट पाउच, उसमें रखेंगे। उसमें बाहर की तरफ ये साफ इंडिकेशन होगा कि आप किस देश से हैं, यानी इंडिया का जो जो तिरंगा है और उसके साथ बना हुआ एक एम्बलम है जो प्रिस्क्राइब्ड है, उसको सबसे ऊपर रखेंगे, पासपोर्ट रखेंगे और उसी में, उस पाउच में ही आप रुपया पैसा अगर रखना चाहें तो रख सकते हैं, क्योंकि कब कहाँ आपसे आपकी नेशनैलिटी के बारे में पूछ लिया जाए ये ठीक नहीं है। और फिर अगर पासपोर्ट खोने की दशा में जो उसका प्रोसीजर है वो बहुत ही बहुत ही कठिन और उबाऊ और बड़ा समय लेने वाला प्रोसीजर है, तो उसके लिए भी बताया गया। बहुत तमाम चीज़ें पंद्रह दिनों तक सब चीज़ों के बारे में वहाँ बताया गया। और वहाँ की सिचुएशन कैसी है, वहाँ कोसोवो में वहाँ का झगड़ा क्या था, वहाँ क्यों संयुक्त राष्ट्र संघ की जो पीस कीपिंग मिशन है वो वहाँ क्यों लगाई गई, इन सब के बारे में भी बताया गया। तो ये एक कौतूहल का विषय हो गया था। अब समस्या ये हुई वहाँ पर जब ये बताया गया खान पान के लिए कि वो पूरी तरह से मांसाहारी देश है, शाकाहार का वहाँ कोई कंसेप्ट नहीं है। तो अब ये दिक्कत हुई, जैसे रोटी के लिए बताया गया वो बिल्कुल कहीं नहीं मिलती वहाँ, दाल वहाँ बिल्कुल कहीं नहीं मिलती, सब्जियाँ हरी वहाँ मिलती हैं और मिल्क प्रोडक्ट वहाँ बहुत अच्छी तरह से मिलते हैं।
तो कुछ विद्वान साथियों ने जो हम लोगों के साथ चल रहे थे तो उन्होंने कहा साहब जो दिल्ली पुलिस के भी तमाम लोग थे उसमें, एक प्रदीप होता साहब थे, बहुत बड़ा जीवंत आदमी, बहुत छोटे कद के, बहुत ही मस्त आदमी, और उनका कोई जवाब नहीं था। तो उन्होंने उनसे धीरे धीरे नज़दीकी हो गई उस पंद्रह दिनों में। तो उन्होंने कहा साहब हम तो वो एक सब्ज़ी और एक पराठे का वो रेडीमेड एक पैकेट आता है जो सब्ज़ी को आप उबलते हुए पानी में डाल दीजिए तो वो बिल्कुल अच्छी सी रेडीमेड हो जाती है और फिर उसके बाद बाहर निकाल दीजिए। इसी तरह पराठे का होता है, क्योंकि वहाँ ये सब कुछ नहीं मिलेगा। तीसरी सबसे बड़ी समस्या ये थी कि हमने कभी अपने से खाना नहीं बनाया था, चाय को छोड़ के, और वहाँ अगर आपको रोटी बनानी है तो आपको खुद बनाना है, क्योंकि किसी होटल में नहीं मिलती थी। वहाँ कोई किसी तरह के शाकाहारी होटल की कोई व्यवस्था नहीं थी, कोई भारतीय वहाँ नहीं थे कि आपको आपको कुछ कोई आपकी मदद कर सकें। कुल मिला के एक वहाँ रेस्टोरेंट बहुत छोटा था जो एक पाकिस्तानी चलाते थे, उसमें इंडियंस भी जाते थे और जो नॉन वेज के बहुत शौकीन थे। इसके अलावा कोई वहाँ भारतीय व्यंजन, वो भी रोटी नहीं देते थे जो पाकिस्तानी रेस्टोरेंट था। वो पाकिस्तानी क्या थे, वो वहाँ से पाकिस्तान से कभी शिफ्ट हुए होंगे उधर, अल्बानिया आके रह गए थे, और फिर जब यहाँ यूनाइटेड नेशंस के कंटिंजेंट आने लगे और इसमें उनको पता लगा कि पाकिस्तानी भी रहते हैं, तो एक प्रिस्टिना में छोटी सी जगह लेके वो अपना रेस्टोरेंट चलाया करते थे। तो अब ये दिक्कत थी कि उसके लिए क्या क्या ले जाया जाए। ये भी बताया गया कि वहाँ आटा नहीं मिलेगा आपको, वहाँ ब्रेड सरकारी आउटलेट से आ, मिलता है जो वहाँ के लोकल रेजिडेंट से लेते हैं, बाकी आपको ब्रेड अगर बाज़ारों से आप ख़रीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं। तो ये हुआ कि चल के वहाँ देखा जाए, जो लोग पहले गए थे उनसे संपर्क किया गया, किसी का मेल था, किसी का मोबाइल नंबर था कि भाई और क्या क्या वहाँ ले जाना है। तो फिर उन्होंने एक, एक सूची पूरी, एक बहुत ही जागृत अधिकारी थे महाराष्ट्र पुलिस के, उन्होंने एक सूची भेजी हम लोगों को कि साहब देखिए वहाँ इन इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है जो हम वहाँ पर, जो हमें वहाँ नहीं मिलते हैं। एक तो बिजली के जो, जैसे आप अपना लैपटॉप ले जा रहे हैं और उसको आपको चार्ज करना है, तो वहाँ चौड़े पिन, गोले पिन वाले नहीं, चौड़े पिन वाले प्लग होते हैं, तो एक तो वो ले लीजिएगा। आप उसमें जो मल्टी प्लग लेंगे वो आप ख़रीदने जाएंगे तो वो पाँच यूरो, छः यूरो, यानी करीब तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ तक के भी मिलते हैं, तो वो आपको बहुत महंगा होगा, वो लेते जाइएगा। सुई धागा, बटन, इस तरह की चीज़ें उन्होंने उसमें लिखी। गरम मसाले वहाँ कहीं दूर दूर तक नहीं मिलते हैं, वो आप लेते जाइएगा। और गरम मसाले में क्या क्या ले जाना है, क्या उन्होंने ये सब बताया। उन्होंने बताया दाल किसी कीमत पे नहीं मिलेगी वहाँ, अगर कोई आप बहुत ज़्यादा प्रयास करेंगे तो जर्मनी से दाल थोड़ी बहुत मिलेगी, लेकिन करीब बीस गुना, पचास गुना उसका दाम आपको देना पड़ेगा। अब ये भी एक संकट था कि जो कुल अनुमन्य भार था हमें साथ ले जाने का, वो पैंतीस किलो था, जो मुझे सही याद है तो पैंतीस या चालीस। यूएन के कंटिंजेंट के लिए थोड़ा सा उन्होंने बढ़ाया था कि दस किलो हमारे ख्याल से और बढ़ाया था कि इतना आप और ले जा सकते हैं। तो साहब उसी में सब चीज़ें ले जानी थी। और गर्म कपड़ों के लिए बार बार कहा गया तो साहब कोट भी और इनर मैंने वैसे कभी नहीं पहना है जाड़ों में। इनर सामान्य रूप से यहाँ जाड़ों के समय में पुलिसकर्मी पहनते हैं, लेकिन समहाउ मैंने, मुझे कभी आ, मैंने नहीं पहना। कुछ दिक्कत होती थी हमें ज़्यादा एलर्जिक कह लें या अनमना सा हो जाता हूँ उसको पहनने के बाद। तो साहब इनर पहनने के लिए और वो भी ऊनी इनर पहनना और फिर स्वेटर भी और कोट भी और वो जिसे कहते हैं जैकेट्स, चमड़े के जैकेट, ये सब चीज़ें अलग अलग जैसा जैसा बताया गया वो भाग भाग के दुकानों से ले आए। और कपड़ों का इन सब का भी वज़न इतना पहुँच गया कि फिर वो दाल, चावल और रोटी, चावल का वहाँ बिल्कुल स्कोप नहीं है, वहाँ पैदा भी नहीं होता, चावल भी ले जाना था। और ये भी बताया गया कि आप अगर सप्ताह के सारे दिन काम करेंगे, उसके बाद जो हफ्ते में एक दिन आपकी छुट्टी होती है, अगर आप उस दिन काम करेंगे तो वो छुट्टियाँ एकुमुलेट हो जाती हैं। और फिर जब वो इकट्ठा आपको सप्ताह में दो दिन की छुट्टियों एकुमुलेट हो गए तो आपको एक महीने बाद आठ दिन की और दो महीने बाद इस तरह से करके जोड़ के अगर आप तीन महीने पूरा वहाँ कंटिन्यूस हर दिन काम करेंगे तब आपको पंद्रह बीस दिन की इतनी छुट्टी मिलेगी कि आप वापस भारत अपने घर आ सकते हैं। तो ये भी हुआ कि कम से कम तीन महीने के लिए सामान, चूँकि ये कंटिंजेंट 2000 से जा रहा था, यानी हमारे पहले सात कंटिंजेंट जा चुके थे भारत के पुलिस अधिकारियों के, उनका नाम पता लगा के कुछ लोगों को फेसबुक पे ढूंढ के और उनसे बातचीत करके ये चीज़ें समझ में आई कि आपका ले जाना आवश्यक है। मेरे लिए एक और गंभीर संकट था। मैं पान मसाला खाने का आदी था, पहले भी था, हूँ, और हमें नहीं लगता है कि वो अभी जल्दी छूट पाएगा। रजनीगंधा और तुलसी। मुझे, मैंने पूछा कि भाई इसके लिए क्या इंतज़ाम है, बोले इसका तो कोई मतलब ही नहीं है वहाँ पर, वो या किसी तरह का मैस्टिकेटरी सब्सटेंस जो भारत में सामान्य रूप से इस्तेमाल होता है वो वहाँ नहीं मिलेगा। तो अब इसका, इसके लिए मैंने फिर अपने यहाँ लखनऊ में अमौसी एयरपोर्ट पर, दिल्ली में कुछ जो सी I S F के लोग थे हम लोगों के जान पहचान के साहब कितने डिब्बे हम लेते जाएं, तो उन्होंने कहा साहब देखिए यहाँ से ले जाने में कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से सबको पता है कि ये पान मसाला है, यहाँ आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन वहाँ आप किस एयरपोर्ट के थ्रू जा रहे हैं, अगर यूरोपियन एयरपोर्ट के किसी के थ्रू जाएँ, क्योंकि सीधे कोई फ़्लाइट आपको हिंदुस्तान से प्रिस्टीना के लिए यानी कोसोवो के लिए नहीं मिलेगी। अगर आप किसी दूसरे यूरोप के एयरपोर्ट से जा रहे हैं तो वो सामान निकालेंगे, फिर वो आपको इसके बारे में पूछेंगे, फिर इसकी सील तोड़ेंगे, फिर सारे तोड़ डालेंगे, फिर आप आप बताएँगे कि साहब ये ईडेबल है, वो मानेंगे नहीं, दुनिया भर का उसमें ड्रामा होगा। और फिर फाइनली चूँकि फ़्लाइट का टाइम हो जाता है तो लोग अपना डिब्बा वहीं छोड़ के उनके कब्ज़े में दे के चले जाते हैं। फिर ये हुआ कि साहब कितना ले जाया जाए कि तीन महीने ये चले, तो अब पूरा कैलकुलेट करके ये निकाला गया कि कम से कम पंद्रह बीस डिब्बे ले जाए जाएँ। अब उनका भी वज़न इतना हो जाएगा कि किसी कोटे को कम करना पड़ेगा, चाहे दाल के कोटे को कम करें, चाहे चावल के कोटे को कम करें। तो ये जो ये कसमकश थी वहाँ कि हम, आप ये समझ सकते हैं कि यहाँ जो चीज़ें हमें आसानी से मिल जाती हैं तो हमें उसकी, जिसको कहते हैं ना कि हमें उसकी न तो याद आती है, न उसकी कदर आती है, न न न उसकी इम्पोर्टेंस का पता होता है। और वहाँ जाने के बाद बहुत ही ऐसी चीज़ों की याद आई जो जिस पे कभी दिमाग नहीं गया था कि अरे ये भी बहुत ज़रूरी है, ये भी बहुत आवश्यक है। उनमें से एक है मिठाई। वहाँ कोई स्वीट की शॉप नहीं थी, किसी तरह की मिठाई वहाँ नहीं मिलती है और सामान्य रूप से यूरोप में मिठाई खाने का चलन भी नहीं है, कतई चलन नहीं है। और ये जो बाल्कन्स की जो कंट्रीज़ हैं जिनमें ये भी है, युगोस्लाविया था जिसे अब सर्बिया कहते हैं, बोस्निया हर्जेगोविना है, मैसेडोनिया है, जो वहाँ आसपास के जो जो वो हैं, क्रोएशिया है, ये आसपास के जो देश हैं, ये ठंडे देश हैं। बाल्कन्स की पहाड़ी पहाड़ी स्टेट इनको कहते हैं बाल्कन्स की। और ये जो टर्किश एम्पायर पहले हुआ करता था, ये उसी टर्किश एम्पायर के पार्ट हैं। मेरा हिस्ट्री में बहुत दखल नहीं है, हिस्ट्री के बारे में मुझे बहुत ज़्यादा ज्ञान भी नहीं है, लेकिन यही बताया गया कि ये जो टर्किश एम्पायर थे, ये जिसमें बाद में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क एक लिबरल नेता हुए, एक सोफिस्टिकेटेड नेता हुए, उसके पहले जो वहाँ जितनी लड़ाइयाँ हुई हैं वो टर्किश एम्पायर के अंतर्द्वंद की वजह से हुई हैं। जो दूसरे लोग वहाँ पर रहते थे, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस, उन जिन जिन देशों में थे उनसे उनको कब्जा करके ये टर्किश एम्पायर में, ऑटोमन एम्पायर ने अपने में मिला लिया था। फिर एक एक करके वो धीरे धीरे उनसे अलग भी हुए। तो ये लंबी हिस्ट्री है उस इलाके की, ये बहुत पुरानी, बहुत ही झगड़ालू और बहुत ही डिस्टर्ब हिस्ट्री रही है उस पूरे इलाके की।
तो इस तरह से सब सारी तैयारी होके और फिर ये हुआ कि सब लोग एयरपोर्ट के फ़लाँ टर्मिनल पे पहुँचेंगे। अब सब अपना अपना, अब वो सामान कितना हो गया, अब इसको कैसे, अब वहाँ हम जब मेरठ से गए तो वहाँ एक होटल के कमरे में रुके। अब सब लोग एक्साइटेड थे घर में, मेरे बच्चे भी, घर वाले भी, मेरी पत्नी भी। अब वो उसको देखा जा रहा था भाई ये पैंतीस किलो से ज़्यादा तो नहीं हो गया, हैंडबैग था वो आठ किलो से ज़्यादा नहीं हो गया, क्योंकि अगर आप जो लोग भी ट्रैवल करते हैं उनको पता है कि एक्स्ट्रा वेट का आपको पैसा देना पड़ता है जो ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा होता है, और वो न देना पड़े इसके लिए। अब उसको लेके किसी स्टोर पे जाके, अब वो स्टोर वाला भी पूछता है भैया काहे तौला रहे हैं आप इसको, तो उसको देखा जाता था कि अरे भाई ये तो डेढ़ किलो ज़्यादा है, अब उसमें से कौन सी चीज़ कम की जाए। तो दो तीन दिन इसी ऊहापोह में निकल गया और फिर फाइनली उसको हम लोगों ने पैक किया, क्योंकि लगेज में सामान जाएगा, बीस जगह उतारा जाएगा, फेंका जाएगा उसको, बड़ी बेकदरी से वो कन्वेयर बेल्ट पे आता है और फिर आप उसको कलेक्ट करते हैं। तो ऐसी ये भी बताया गया था वहाँ कि भाई अपने सामान अच्छे से पैक करिएगा, क्योंकि एक बार वो छितर बितर हो गया तो फिर आप उसको रास्ते में कहीं पैक नहीं कर पाएंगे और फिर ट्रांसपोर्टेशन में बहुत दिक्कत होगी। ऊपर उसमें आपका चूँकि सब एक ही तरह के बैग थे तो ये आप ही का सामान है, ये चिप्पी उस पर लगानी अपने नाम की और नाम के साथ साथ पासपोर्ट की। इंटरनेशनल ट्रैवल में ये भी बहुत कॉमन हो गया है कि लॉस्ट बैगेज का जो कंसेप्ट है कि आप वहाँ उतरे और पता लगा आपका बेल्ट से सामान नहीं आया, दो घंटे आपने इंतज़ार किया, अगली फ़्लाइट आई, आपको जाना पड़ गया। आप उसका एक सिस्टम है कंप्लेंट करने का कि साहब हमने ये सामान अपना दिया था, उसकी स्लिप ये है और वो सामान मिल नहीं रहा है। तो इस सब से बचने के लिए आप उसमें बताया गया था कि एक स्लिप पेस्ट करिए जिसमें आप अपना नाम, कंट्री का नाम, पासपोर्ट नंबर और कॉन्टैक्ट नंबर, क्योंकि उस समय तो हम लोगों के पास इंडियन मोबाइल फ़ोन ही थे और उसी फ़ोन का हम लोग इस्तेमाल करते थे। तो सबको ये सलाह दी गई कि सब लोग और पेस्ट उसका ऐसा करिए, उसके ऊपर से सेलो टेप लगा दीजिए ताकि वो उखड़े नहीं, चारों तरफ लगा दीजिए कि अगर इन केस आपका बैग कहीं मिस हो जाता है, लॉस हो जाता है, क्योंकि इंटरनेशनल जंक्शंस पे बहुत ढेर सारे प्लेन का आना जाना होता है और इसकी संभावना बनी रहती है कि आपका बैगेज कहीं मिस हो जाए, कहीं छूट जाए। हालांकि ज़िम्मेदारी उस एयरलाइंस की होती है जो उसको ले जाती है, लेकिन फिर भी कोई भरोसा नहीं। उस समय लंबे रूट की भी फ़्लाइट्स थी, कुछ ऑस्ट्रिया होके आप जा सकते थे, लेकिन हम लोगों को सबसे कम झंझट वाली जो थी कि यहाँ से इस्तांबुल और इस्तांबुल से प्रिस्टिना, और उसमें दो एयरलाइंस का दखल था, तो इसलिए हम लोगों ने, हम लोगों को वही ITBP की तरफ से उसी में सबका सबका टिकट कराया गया और उसी में सबको जाने के लिए कहा गया। हमारे ख्याल से आज इतना ही। कल आ, हम प्रिस्टिना पहुंच जाएंगे। वहाँ समस्या क्या है, किस समस्या की वजह से ये इंटरनेशनल फोर्स वहाँ लगाई गई, वहाँ के लोगों का बिहेवियर कैसा है और क्या कुछ वहाँ ऐसा डेवलपमेंट था जिसकी जिस पर नज़र रखने के लिए हम लोगों को भेजा गया था। तीसरी बात ये कि जब वहाँ सब एक ही rank, one rank UN deputation में आप में रैंक में अंतर नहीं होता। अगर कोई डीआईजी साहब किसी दूसरे प्रदेश के गए थे तो वो भी वही ड्यूटी करते थे गश्त की जो हमारे इंस्पेक्टर चमोली साहब करते थे, जो हमारे एक सब इंस्पेक्टर वहाँ के थे कर्नाटका के, वो करते थे। सबको बराबर बराबर ड्यूटी और बराबर पारिश्रमिक वहाँ था। तो इसके बारे में बहुत विस्तार से बताऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।